Hello students, welcome to career duty education आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि अगर आप अपने कंप्प्पुटर में टेली प्राइम सौफ़्टर डाउनलोड करना चाहते हो और इंस्टॉल करना चाहते हो तो किस तरह से करेंगे इसके लिए आपके कंप्पुटर में इंटरनेट का होना ज़रूरी है आपको क्या करना है अपने कंप्पुटर के प्रोम में जाना है ब्राउजर में जाना है और ब्राउजर में जाने के बाद आपको गूगल पर सर्च करना है Tally Prime Free Download आपको इस रहर से सर्च करना है सर्च करने के बाद आपको यहाँ पर फर्स्ट आप्सन दिखाई देगा Download Tally Solution करके यह option पर आपको क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर Tally का जो main website यह open हो चुका है यहाँ से आपको Tally यह download का आपको option दिखाई दे रहा है यह download option पर आपको क्लिक करना है जैसे आप इस option पर क्लिक करेंगे वैसे ही आपको यहाँ पर Tally download दिखाई देगा यह Tally जो है आपका डाउनलोड हो रहा है तो इस तरह से यह Tally software को आप क्या कर सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो, डाउनलोड करने में बहुत जादा समय नहीं लेगा, बहुत कम समय में आप इसको डाउनलोड कर सकते हो, तो यहाँ पर यह सौफ़ेर मेरा डाउनलोड हो चुका है, तो इसको मैं यहाँ से ओपिन कर लेता हूँ, यहाँ पर डाउ आपको ये स्कूल आपको करने के बाद आपको कॉन्सक्राइब करने के बाद ये लूकेसन पर इसको कॉन्सटाइब करने का यहां पे आपको कहीं दूसरी लोकेशन इसको configure करना है तो आप यहां से इसको configure कर सकते हो otherwise आपको यहाँ पर install बटन पर क्लिक करके इसको install कर लेना है और इस तरह से आपका यह software जो है आपके computer में install हो जाएगा इस तरह से आपका software इंस्टॉल होने के बाद यहाँ पर start tally prime option आ रहा है इस पर आपको click करना है इसको click करने के बाद आपका tally का software अभी open होएगा यह आपका tally का software open हो रहा है इसको open होने में थोड़ा सा time लगता है तो आपको इसका wait करना है इसके बाद जा है कुछ open होने के बाद यह आपको windows security alert का option आएगा इसको आपको allow access पर click करने के बाद आपका यह window चला जाएगा इसके बाद आपको यहाँ पर आपका application start up के आपको accept कर लेना है जैसे आप इसको accept कर लेते हो तो आपको welcome to tally prime तally prime में आपका स्वागत है अगर आपके पास license है तो आप यहाँ पर license का entry कर सकते हो अगर आप अपने license को यहाँ से अगर आप अपना license का use करना चाते हो अगर आपने कोई आपका company है business है और आप इसको activate करना चाते हो तो आप यहाँ से activate कर सकते हो अगर आप student हो तो आपको यहाँ से educational mode में जाके आपको यहाँ से इसको सीखना है आपको इसके आपके practice करना है तो हम लोग यहाँ पर educational mode में जाएंगे यहाँ पर try it for free option पर जाएंगे और यहाँ से आपको आप अपना नया company create कर सकते हो तो my dear friends अगर आपको जानकर या अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को subscribe जरूर कर ले आज की lecture में इतना ही आज की lecture में बस इतना ही next lecture में हम लोग देखेंगे टैली में company के से create करना है और टैली सब्टर को किस तर से use करना है आशा करता हूँ आपको हमारा lecture पसंद आया रहेगा दन्यवाद